हेलो फ्रेंड्स, आपका welcome है मेरे एक नए ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Dubai के एक प्लेस की सैर करवाती हूँ। तो यहाँ देखें, ये है Dubai का miracle Garden. तो ये है Dubai की एक पॉपुलर प्लेस। तो जो भी Dubai जाते हैं लोग तो यहाँ पे ज़रूर विज़िट करने जाते हैं। बहुत ही सुंदर गार्डन है और वर्ल्ड के कुछ स्पेशल गार्डन्स में आता है ये। काफ़ी बिग गार्डन है ये, देखिए सामने ग्रास से हॉर्स बने हुए हैं एंट्रेंस पर ही, और सारी जगह फूल ही फूल हैं इसमें। और माना ये जाता है कि इसमें 16 करोड़ फ्लावर्स जो हैं वो खिले रहते हैं, ऑलवेज खिले रहते हैं हमेशा। ये देखें, ये एंट्रेंस पे हॉर्सेस लगे हैं और उन पे ग्रास लगाया हुआ है और साइडों पे फ्लावर्स ही फ्लावर्स हैं। और ये बहुत ही बढ़िया टूरिस्ट प्लेस है। और ये सामने एक तख्त सा बना हुआ है और ये देखें सामने, और बड़े ही सुंदर फ्लावर्स लगे हैं और ये इसको सारा ट्री के जैसे बनाया पड़ा है। ये देखें सारे ग्रा ग्रास और फ्लावर्स को मिला के डेकोरेशन की गई है जो बहुत ही सुंदर लग रही है। तो जो यहाँ पे रेस्ट हाउस वगैरह बने हैं उन पे भी इन्होंने फ्लावर्स से डेकोरेशन करी हुई है सारी रेस्ट हाउस की भी। और कुछ झूले लगे हुए हैं वो भी सारे फ्लावर्स से सजाए हुए हैं। एंड जो भी बिल्डिंग्स वगैरह भी अंदर हैं उनको भी फ्लावर्स से डेकोरेशन करी पड़ी है और वो सब ओरिजिनल फ्लावर्स हैं। तो ये देखें कैसा कितना सुंदर लग रहा है। ये सामने जो राउंड वाले हैं ये सारे गेस्ट रेस्ट हाउसेस बने, रेस्ट रूम बने हुए हैं। यहाँ पे फ्लावर से सजाया पड़ा है इनको। और इस साइड ये बिल्डिंग है और सामने एलिफेंट्स जो है वो भी ग्रास से बनाया हुआ है। तो बहुत ही सुंदर देखने वाली जगह है। और इसमें ये स्पेशल जो बात है वो ये है कि ये सारा Dubai में रेत में बनाया हुआ है गार्डन। रेत में इतने फ्लावर खिलाए हुए हैं, खिले हुए हैं कि माना नहीं जा सकता कि रेत में इतने फ्लावर्स खिले होंगे, बिलीव नहीं होता। और यहाँ से सिर्फ वन किलोमीटर दूर आप जाओगे तो वहाँ से प्रॉपर डेजर्ट शुरू हो जाता है। डेजर्ट जहाँ पे सिर्फ सैंड ही सैंड है, रेत ही रेत है।
जिसको डेजर्ट हम बोल देते हैं। और इस प्लेस को इन्होंने इतना सुंदर बना दिया है फ्लावर्स से कि प्रॉपर ये टूरिस्ट प्लेस बन गई है। जो भी टूरिस्ट यहाँ Dubai में आते हैं तो वो इसको ज़रूर देखने आते हैं। ये देखिए कितनी सुंदर डेकोरेशन करी है फ्लावर्स से। ये एक एरोप्लेन बनाया, जहाज़ बनाया हुआ है प्रॉपर। और इसकी ये बात है कि इसमें फ्लावर्स जो हैं वो सिक्सटीन करोड़ हैं और फ्लावर्स की काइंड जो है वो नहीं सिक्सटीन करोड़। कई लोग मानते हैं कि जहाँ पे सिक्सटीन करोड़ तरह के फ्लावर खिले हुए हैं, पर ये सच नहीं है। यहाँ पे अगेन एंड अगेन वही फ्लावर्स एक दो तरह के या चार पांच मेनली जो इस डेजर्ट में हो सकते थे उन्होंने वही यूज़ किए हुए हैं। और जो है फ्लावर्स की गिनती जो है उसको हम सिक्सटीन करोड़ में लेके जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखें कि मेरा ये व्लॉग आपको कैसा लगा एंड आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। बहुत ही सुंदर जो है सीन है इसका एंड देखने लायक प्लेस है Dubai की। लाइफ में वन टाइम विज़िट तो बनता है Dubai जाने का, तो जो भी Dubai जाना वो इस miracle Garden को ज़रूर विज़िट करना, आपको बहुत बढ़िया लगेगा। ये देखिए कितने सुंदर फ्लावर्स हैं, वेरी ब्यूटीफुल। मुझे तो फ्लावर्स वैसे ही बड़े अच्छे लगते हैं। ये देखें, ये भी सारा बैठने के लिए जो बनाया है उन्होंने रेस्ट के लिए, वो भी सब फ्लावर्स से कवर कर, करे हुए हैं, फ्लावर्स और ग्रास यहाँ से सारा नज़र आ रहा है। ये सारी फ्लावर्स की डेकोरेशन है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो friends bye bye, till next vlog.